हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand_Online_Classes में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड ऑनलाइन क्लास जो हमने कल आपको प्रैक्टिस सेट दिया था उसके स्टार्टिंग के थर्टी क्वेश्चंस के बारे में। तो देखिए दोस्तों, आप लोगों की लगातार डिमांड आ रही थी कि सर जो आप प्रैक्टिस सेट दे रहे हैं उसको एक्सप्लेन भी करें। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि जो ये सिक्सटी क्वेश्चंस हैं, इन सिक्सटी में से हम स्टार्टिंग में ओनली थर्टी थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस करते हुए चलेंगे। उसके बाद जब हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा फिर हम जितने भी क्वेश्चंस बचेंगे आपके, जब दोबारा से हम ये प्रैक्टिस सॉल्व सॉल्व कराएंगे तो उस टाइम पे आपके कंप्लीट कर दिए जाएंगे। तो आप लोग प्रैक्टिस सेट की दिक्कत मत लीजिएगा, वन लाइनर क्वेश्चंस आपको बहुत मिलेंगे। आप लोग फिलहाल डिटेल्स पर ध्यान दीजिए, अपने नोट्स प्रॉपरली बनाते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं online class practice set number three के स्टार्टिंग के टॉप थर्टी क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है कि ज्योलीकोट मधुमक्खी पालन केंद्र किस जनपद में स्थित है? आपके ऑप्शन है पिथौरागढ़, नैनीताल, टिहरी तथा चमोली। तो ज्योलीकोट नामक पर्यटन स्थल आप सभी लोगों को पता होगा कहाँ पड़ता है, नैनीताल जनपद में पड़ता है। जब मैंने आपको नैनीताल जनपद बताया था तो उसमें भी बताया था कि नैनीताल से बीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है ज्योलीकोट, जो कि नैनीताल तथा हल्द्वानी के बिल्कुल सेंटर में स्थित एक काफ़ी पर्यटन स्थल है। इसी कारण यहाँ पर डायरेक्टली दिया गया देखिए कि ज्योलीकोट मधुमक्खी पालन केंद्र कहाँ स्थित है, तो यह है नैनीताल जनपद में स्थित, नैनीताल जनपद के ज्योलीकोट नामक स्थान पर स्थित है। अब थोड़ा सा ज्योलीकोट के आसपास के पर्यटन स्थल के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों ज्योलीकोट के आसपास पड़ता है द द कार्टेज, ठीक है, द कार्टेज इसके आसपास का पर्यटन स्थल है। साथ ही साथ यहीं स्थित है house of Warwick Sahib, house of Warwick Sahib. साथ ही साथ यहाँ पर एक सेंटर भी स्थित है जिसका नाम है बी ब्रीडिंग सेंटर, ठीक है। यह तीनों चीज़ें स्थित हैं ज्योलीकोट में। तो आप इसे नोट करना चाहते हैं तो कर लीजिएगा कि ज्योली मक-, ज्योलीकोट मधुमक्खी पालन केंद्र कहाँ स्थित है, नैनीताल जनपद के ज्योलीकोट नामक स्थान पर ज्योलीकोट पर्यटन स्थल तथा सैलानियों की दृष्टि से काफ़ी आकर्षण का केंद्र है। और यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थल हैं द कार्टेज और बी ब्रीडिंग सेंटर और हाउस ऑफ वर्विक साहिब। और ऐसा माना जाता है कि विवेकानंद जी और अरविंद घोष जी ने भी ज्योलीकोट की यात्रा करी थी प्राचीन समय में। तो ज्योलीकोट से रिलेटेड इतने क्वेश्चन आप लोगों को पता चल गए होंगे। दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि सतपाल महाराज किस विधानसभा सीट से विधायक निर्वाचित हुए हैं? वर्तमान में सतपाल महाराज आप सभी लोगों को पता है दोस्तों कैबिनेट मंत्री हैं, ठीक है। और कौन सी विधानसभा सीट से निर्वाचित हुए हैं पूछा गया तो चौबट्टा खाल विधानसभा सीट से निर्वाचित हुए हैं। थोड़ा सा सतपाल महाराज जी के बारे में बात कर लेते हैं। सतपाल महाराज जी वर्तमान समय में कैबिनेट में पर्यटन मंत्री तथा बाढ़, सिंचाई या फिर जल नियंत्रण मंत्री के रूप में कार्यरत हैं। और इनका जो पूरा नाम था दोस्तों वो था सत्यपाल सिंह रावत, ठीक है। आप नोट करना चाहते हैं कर लीजिएगा, इनका पूरा नाम है सत्यपाल सिंह रावत और अभी यह सतपाल महाराज के नाम से जाने जाते हैं। वर्तमान में यह बीजेपी सीट से विधायक हैं, ठीक है, चौबट्टा खाल सीट से। जब इन्होंने राजनीति में ज्वाइन किया था तो उस टाइम ये कांग्रेस में थे, ठीक है।
सतपाल महाराज जी का जन्म हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में कनखल हरिद्वार में, ठीक है। और इनके पिताजी का नाम क्या था? हंस महाराज, हंस महाराज। उन्नीस सौ पचानवे में दोस्तों इन्होंने सर्वप्रथम चुनाव लड़ा था गढ़वाल सीट से कांग्रेस के लिए और यह उस पर विजयी हुए थे, ठीक है। और साथ ही साथ इसके, इनके बारे में एक और फैक्ट आप नोट कर लीजिएगा कि मानव उत्थान सेवा समिति के संस्थापक, एग्जाम में पूछा गया है यह प्रश्न भी कि मानव उत्थान सेवा समिति के संस्थापक कौन है, तो वह भी सतपाल महाराज जी ही हैं। तो इतने क्वेश्चंस आपको डायरेक्टली याद करने हैं। सतपाल महाराज जी किस विधानसभा सीट से निर्वाचित हुए? चौबट्टा खाल। इनका पूरा नाम था सत्यपाल सिंह रावत। जन्म हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन कनखल हरिद्वार में। पिताजी का नाम था इनके हंस महाराज। मानव उत्थान सेवा समिति के संस्थापक हैं। वर्तमान में राज्य के कैबिनेट मंत्री या फिर पर्यटन मंत्री के रूप में यह कार्यरत है, पर्यटन मंत्री या बाढ़ या सिंचाई नियंत्रण मंत्री के तौर पर। और सर्वप्रथम इन्होंने उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचानवे में गढ़वाल सीट से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ा था और वहां पर ये विजयी भी हुए थे। और इन्हें उस टाइम पे राज्य रेल मंत्री का पद दिया गया था, ठीक है, राज्य रेल मंत्री का पद। तो इतनी चीज़ें आपको सतपाल महाराज जी के बारे में याद रखनी है। तीसरा प्रश्न है कि राज्य के राज्यपाल के अधिकार में कौन सी क्षमादान शक्ति नहीं है? तो ऑप्शन ए है हमारा प्रविलंबन, दूसरा है विराम, सी है परिहार और डी है मृत्युदंड में क्षमा। तो राज्य के राज्यपाल के अधिकार में कौन सी क्षमादान शक्ति नहीं है? तो है दोस्तों मृत्युदंड में क्षमा। मृत्युदंड में क्षमा की शक्ति नहीं है राज्यपाल के पास। मृत्युदंड में क्षमा की शक्ति किसको होती है? ओनली राष्ट्रपति को होती है। अब थोड़ा सा हम राज्यपाल के बारे में जान लेते हैं। राज्यपाल का वर्णन दोस्तों हम करते हैं आर्टिकल 153 में। और राज्यपाल कौन होता है? जिस प्रकार राष्ट्रपति देश का प्रथम व्यक्ति होता है, उसी प्रकार राज्यपाल भी क्या होता है? देश का प्रथम व्यक्ति होता है। साथ ही साथ आप कह सकते हैं कि राज्य की कार्यपालिका का प्रधान, राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रधान कौन होता है? तो राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रधान होता है हमारा कौन? राज्यपाल, ठीक है। और राज्यपाल का जो टाइम पीरियड होता है वैसे तो दोस्तों वो पाँच वर्ष होता है, लेकिन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, यानी कि राष्ट्रपति जब चाहे राष्ट्र राज्यपाल को अपॉइंट कर सकता है और जब चाहे इन्हें हटा सकता है, ठीक है। और वर्तमान में एक काफ़ी क्वेश्चन चल रहा है दोस्तों, उत्तराखंड के जो पूर्व मुख्यमंत्री थे और नैनीताल लोकसभा सीट से सांसद थे कौन? भगत सिंह कोश्यारी जी। भगत सिंह कोश्यारी जी को महाराष्ट्र का राज्यपाल नियुक्त किया गया, ठीक है, महाराष्ट्र का। तो ये पॉइंट भी आप जरूर नोट करिएगा कि भगत सिंह कोश्यारी जी को महाराष्ट्र का राज्यपाल नियुक्त किया गया। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के तौर पर काफ़ी सेवा दी है इन्होंने और साथ में लोकसभा सीट से सांसद रहे हैं, कई बार कैबिनेट में मंत्री रहे हैं, कई बार राज्य मंत्री रहे हैं। तो भगत सिंह कोश्यारी वर्तमान में महाराष्ट्र के राष्ट्रपति चुने गए हैं, ठीक है, राज्यपाल चुने गए हैं। और राज्यपाल के बारे में वर्णन मैंने आपको बता दिया है, आर्टिकल 153 में मिलता है हमें, ठीक है। और वर्तमान में हमारी राज्यपाल कौन है उत्तराखंड की? तो वर्तमान राज्यपाल है हमारी बेबी रानी मौर्य जी। और कौन से नंबर की राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य जी? तो सेवंथ नंबर की राज्यपाल है, ठीक है। अगर पूछा जाए कि प्रथम राज्यपाल कौन थे उत्तराखंड के, तो प्रथम राज्यपाल थे सुरजीत सिंह बरनाला जी, ठीक है। काफी बार पूछा गया दोस्तों प्रथम राज्यपाल कौन थे करके, तो सुरजीत सिंह बरनाला जी उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल थे और वर्तमान राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य जी, जो कि सेवंथ नंबर की हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दरोगा, मुंसिफ तथा सिपाही राज्य की किस जनजाति की पंचायत की पंचायत में नियुक्त होते हैं? तो ऑप्शन है बोक्सा, राजी, थारू और इनमें से कोई नहीं। तो दरोगा, मुंसिफ तथा सिपाही राज्य की बोक्सा जनजाति पंचायत में नियुक्त होते हैं। तो बोक्सा जनजाति इसका राइट आंसर हो जाएगा। जब आपको उत्तराखंड की जनजातियां पढ़ाई जाएंगी वहां पर इसके बारे में आपको डिटेल्स में बताया जाएगा। देखिए दोस्तों, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि उन्नीस सौ सड़सठ में पांच जनजातियों को उत्तराखंड की जनजातियां घोषित किया गया था। कौन कौन सी थी? जौनसारी, थारू, राजी, बोक्सा और भोटिया। ठीक है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, कब किया गया था? तो उन्नीस सौ सड़सठ में किया गया था। इतना आपको नोट करना है। साथ साथ बोक्सा जनजाति के बारे में आप थोड़ा सा नोट कर लीजिए कि बोक्सा जनजाति खुद को पवार राजपूत बताती है। ठीक है, क्या बताती है? पवार राजपूत बताती है। और ऐसा माना जाता है कि बोक्सा जाति उत्तराखंड में सर्वप्रथम सोलहवीं शताब्दी में बनबसा में बसी थी। कहाँ बसी थी? बनबसा, जो कि कहाँ पड़ता है? चंपावत जनपद में पड़ता है, खटीमा और टनकपुर के बीच में। बनबसा में सोलहवीं शताब्दी में सर्वप्रथम बोक्सा जनजाति के लोग आके बसे थे और इनका जो परिवार है वह पितृसत्तात्मक परिवार है। ठीक है, पितृसत्तात्मक परिवार है। और मेनली बोक्सा जनजाति जो हमारी रहती है वह रहती है तराई भाबर क्षेत्र में। और मुख्यतः दोस्तों यह नैनीताल और उधम सिंह नगर जनपद में रहती है। इसी कारण नैनीताल तथा उधम सिंह नगर जनपद के इस क्षेत्र को बोक्सियाण नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो बोक्सियाण, तो आप ये पॉइंट भी नोट कर लीजिएगा कि बोक्सियाण का संबंध कहाँ से हो सकता है पूछा जाए तो नैनीताल तथा उधम सिंह नगर जनपद में बोक्सा जनजाति की अधिक मात्रा में बहुलता होने के कारण ही इस क्षेत्र को बोक्साण नाम से भी जाना जाता है। और मेनली यह तराई भाबर क्षेत्र में पाई जाती है, सर्वप्रथम बनबसा में बसे थे, पितृसत्तात्मक परिवार है इनका। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है, बाकी हम आगे बात कर लेंगे। और मैंने आपको बताया था सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है हमारी थारू, और सबसे कम कौन सी है राजी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुरु राम राय एजुकेशन मिशन किस वर्ष से स्थापित किया गया था? तो दोस्तों इसका पहले तो आप ऑप्शन सही कर लीजिएगा, ये सी ऑप्शन 1850 ना होकर होगा 1950। तो गुरु राम राय एजुकेशन मिशन किस वर्ष से स्थापित किया गया था? तो 1950 में किया गया था। ठीक है, कब? 1950 में। अब थोड़ा सा जान लेते हैं कि गुरु राम राय एजुकेशन मिशन की स्थापना की कहाँ गई थी? तो ये की गई थी देहरादून में। और किस नाम से की गई थी दोस्तों? स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में की गई थी गुरु राम राय विद्यालय के तौर पर। गुरु राम राय विद्यालय के तौर पर गुरु राम राय एजुकेशन मिशन की स्थापना की गई थी कब? 1950 ईस्वी में। और के कहाँ कहाँ पे की गई थी दोस्तों? देहरादून में। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि किसके द्वारा की गई थी। तो महंत श्री इंद्रेश चरणदास जी के द्वारा। किसके द्वारा? इंद्रेश चरणदास जी के द्वारा गुरु राम राय एजुकेशन मिशन की स्थापना की गई थी। कहाँ? देहरादून में। तो एक बार नोट कर लीजिएगा, गुरु राम राय एजुकेशन मिशन की स्थापना 1950 में हुई थी। कहाँ हुई थी? देहरादून में। किस नाम से हुई थी? गुरु राम राय विद्यालय के नाम से। और श्री महंत इंद्रेश चरणदास जी ने करी थी। और यहीं देहरादून में ही एक काफ़ी प्रसिद्ध स्कूल है दोस्तों, दून स्कूल। एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन कि दून स्कूल कहाँ स्थित है? तो देहरादून में स्थित है। इसकी स्थापना किसने करी थी? तो सतीश रंजन दास ने, सतीश रंजन दास जी ने 1935 ईस्वी में दून स्कूल की स्थापना करी थी। काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा भी जा चुका है। दून स्कूल देहरादून में। और सतीश रंजन दास जी ने इसकी स्थापना करी थी। अब थोड़ा सा गुरु राम राय जी के बारे में जिक्र आ ही गया तो गुरु राम राय जी के बारे में भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं दोस्तों। देहरादून नगर की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? गुरु राम राय जी को जाता है, क्योंकि दोस्तों सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में ऐसा माना जाता है कि गुरु राम राय जी कहाँ गए थे, कहाँ आए थे? देहरादून के खुड़बुड़ा नामक स्थान पर आए थे और उन्होंने यहाँ पर एक गुरु गुरु राम राय एक गुरुद्वारा स्थापित किया, जहाँ पर आज भी क्या लगता है, झंडा जी मेला लगता है, ठीक है। तो गुरु राम राय जी के बारे में आपको इतना पॉइंट याद रखना है। एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है कि गुरु राम राय जी देहरादून कब पधारे थे, तो कब पधारे थे? सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। कौन से स्थान पर? खुड़बुड़ा नामक स्थान पर। और इन्हें देहरादून में जमीन दान किसने दी थी? यह दी थी फतेहपति शाह ने। और किसके फरमान पर दी थी? तो वो दी थी औरंगजेब के फरमान पर, ठीक है। और देहरादून में आकर इन्होंने सबसे पहले देहरादून नगर को बसाने का श्रेय किसको जाता है? गुरु राम राय दास जी को ही जाता है, ठीक है। गुरु राम राय दरबारा दरबार आज भी वहाँ पर स्थित है और इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस नगर में रेल मार्ग का अंतिम पड़ाव है। अब देखिए दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन आप ऑप्शन के हिसाब से करते हैं। ऑप्शन देखिए, हल्द्वानी, खटीमा, काठगोदाम और किच्छा। देखिए हल्द्वानी से आगे बढ़ता है काठगोदाम, खटीमा से आगे बढ़ता है टनकपुर, ठीक है, और किच्छा तो कोई बात ही नहीं होती है। तो डायरेक्टली इसका आंसर क्या हो जाएगा, किस नगर में रेल मार्ग का अंतिम पड़ाव है? तो काठगोदाम में रेल मार्ग का अंतिम पड़ाव है। अगर आप कुमाऊं मंडल में बात करते हो तो हल्द्वानी से आगे काठगोदाम पहुंचते हो तो काठगोदाम हमारा क्या है, लास्ट रेलवे स्टेशन है। और वहीं उधम सिंह नगर जनपद में बात करते हो तो वहाँ पर टनकपुर हमारा लास्ट अंतिम स्टेशन। अगर यहाँ पर टनकपुर ऑप्शन में होता तो हाँ आप टनकपुर को भी टिक कर सकते थे, ठीक है। तो प्रश्न है किस नगर में रेल मार्ग का अंतिम पड़ाव है, तो काठगोदाम में। अब देखिए दोस्तों, उत्तराखंड में रेल मार्ग ओनली छह ही जनपदों में है। यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाया गया है कि उत्तराखंड में रेल रेल मार्ग जो है वह कितने जनपदों में स्थित है? छह जनपदों में। क्यों? क्योंकि दोस्तों पहाड़ी इलाका होने के कारण अन्य दुर्गम क्षेत्रों में रेल ले जाना संभव नहीं है। तो यहाँ से आपको याद रखना है ये छह जनपद कौन कौन से हैं, ठीक है। पहला है हरिद्वार, दूसरा है देहरादून, तीसरा है पौड़ी गढ़वाल, चौथा है नैनीताल, पांचवा है उधम सिंह नगर और छठा है चंपावत, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। कौन कौन से हैं? हरिद्वार, देहरादून, पौड़ी गढ़वाल, नैनीताल, उधम सिंह नगर तथा चंपावत। अब अगर बात करें कि सर्वाधिक रेलवे ट्रैक कहाँ स्थित है उत्तराखंड में, सर्वाधिक रेलवे ट्रैक वाला जिला कौन सा है, तो वो है हरिद्वार जनपद, ठीक है, हरिद्वार जनपद। और सबसे कम रेलवे ट्रैक वाला जिला कौन सा है? सबसे कम रेलवे ट्रैक जहाँ स्थित है वो है पौड़ी, ठीक है, पौड़ी सबसे कम रेलवे ट्रैक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन आया है कि रेल मार्ग का अंतिम पड़ाव तो है दोस्तों काठगोदाम, लेकिन काठगोदाम को बड़ी लाइन का अंतिम रेलवे स्टेशन में के नाम से भी जाना जाता है। क्या? बड़ी लाइन का अंतिम रेलवे स्टेशन, ठीक है। काठगोदाम और पौड़ी दोनों को बड़ी लाइन के अंतिम रेलवे स्टेशन के रूप में जाना जाता है। और वहीं पूछा जाएगा कि छोटी लाइन का अंतिम रेलवे स्टेशन कौन सा है, तो छोटी लाइन का अंतिम रेलवे स्टेशन है हमारा टनकपुर। क्या है? टनकपुर, जो कि टनक नाम के व्यक्ति ने इसकी स्थापना करी थी, राजा मिस्टर टनक ने, इसके कारण इसका नाम टनकपुर पड़ा। तो इतनी चीज़ आपको याद रखनी है कि छह जिलों से होकर रेल मार्ग गुजरता है, सर्वाधिक रेल ट्रैक है हरिद्वार में, सबसे कम है पौड़ी में, और बड़ी लाइन के अंतिम रेलवे स्टेशन है काठगोदाम और छोटी लाइन के हैं या टनकपुर। अब थोड़ा सा देखिए काठगोदाम की बात आई है तो काठगोदाम के बारे में भी जाते हैं। कुमाऊं का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? काठगोदाम को, ठीक है, कुमाऊं का प्रवेश द्वार।
साथ ही साथ काठगोदाम को गुलाब घाटी नाम से भी जाना जाता है। अंग्रेजों के टाइम पे यहाँ से क्या होता था, काठ की लकड़ियों का, काठ की लकड़ियों की संख्या यहाँ पर अधिक संख्या में थी, इसके कारण क्या हुआ, अंग्रेजों ने यहाँ से काठ की लकड़ी का व्यापार करना स्टार्ट किया। इसी कारण इसे काठ का गोदाम नाम से धीरे धीरे यह काठ गोदाम नाम से प्रसिद्ध हो गया, जो कि कौन सी नदी के किनारे स्थित है, गोला नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यटकों के मनोरंजन हेतु रोटरी क्लब कहाँ स्थित है? तो पर्यटकों के मनोरंजन हेतु रोटरी क्लब स्थित है दोस्तों रानीखेत में। ठीक है, कहाँ स्थित है? रानीखेत में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। वैसे दोस्तों रोटरी क्लब और भी काफी जगह स्थित है, हरिद्वार में स्थित है, ठीक है, और देहरादून में स्थित है, नैनीताल में स्थित है, लेकिन यहाँ पर पर्यटकों के मनोरंजन हेतु जो स्थित है वो है रानीखेत में। तो आपको इतना डायरेक्टली याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुभाष शिखर किस जनपद में स्थित है? तो आठवें का जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, सुभाष शिखर दोस्तों नैनीताल जनपद में स्थित है। नैनीताल जनपद की स्थापना 1841 में किसके द्वारा की गई थी? पी बैरन जी के द्वारा नैनीताल की खोज की गई थी। ठीक है, और नैनीताल को जनपद कब बनाया गया था? अठारह सौ इक्यानवे में। ठीक है, नैनीताल को कुमाऊं मंडल का मुख्यालय कब बनाया गया था? अठारह सौ चौवन में। ठीक है, तो इतनी चीजें आपको नैनीताल के बारे में याद रखनी है। अब देखिए थोड़ा सुभाष शिखर की बात आई तो कहाँ है? नैनीताल में। अब सुभाष शिखर के साथ साथ और भी कौन कौन सी चोटियां यहाँ पर स्थित है, थोड़ा सा बात कर लेते हैं जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती है। एक है दोस्तों डोरोथी सीट, ठीक है, डोरोथी सीट चोटी कहाँ स्थित है? नैनीताल में। लैंड्स एंड कहाँ स्थित है? लैंड्स एंड यह भी नैनीताल में स्थित है। साथ ही साथ मनेरा पीक नैनीताल में, स्नो व्यू नैनीताल में, शेर का डांडा पहाड़ी कहाँ स्थित है? शेर का डांडा पहाड़ी यह भी नैनीताल में स्थित है। चाइना पीक कहाँ स्थित है? चाइना पीक भी नैनीताल में स्थित है। तो यह नैनीताल की प्रमुख पहाड़ियाँ थी और नैनीताल सात पहाड़ियों से घिरा हुआ क्षेत्र माना जाता है, जो कि मैंने आपको नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में पूरा डिटेल्स में बता रखा है। ठीक है, तो अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि कुंवारी की फूलों की घाटी किस जनपद में स्थित है? तो कुंवारी की फूलों की घाटी स्थित है चमोली में। दोस्तों फूलों की घाटियां मेनली दो डिस्ट्रिक्टों में काफ़ी फेमस है, एक है चमोली, एक है उत्तरकाशी। ठीक है, लेकिन मुख्यतः जो अधिकतर फूलों की घाटियां हैं वह है चमोली में। चमोली में यह तो है दोस्तों फूलों फूल फूल घाटी क्या है? कुंवारी की फूल घाटी कहाँ स्थित है? चमोली में। इसी के साथ साथ चमोली में और कौन कौन सी घाटियां स्थित हैं? एक है प्रसिद्ध फूलों की घाटी, जिसकी खोज किसने की थी? फ्रैंक एस स्माइथ जी के द्वारा की गई थी। कब? 1931 में। और उन्होंने अपनी पुस्तक क्या, वैली ऑफ फ्लावर्स, किसकी पुस्तक थी? फ्रैंक स्माइथ की, जिसमें उन्होंने फूलों की घाटी का वर्णन किया। और फूलों की घाटी की खोज का श्रेय भी फ्रैंक स्माइथ को ही जाता है, जिन्होंने कब की थी? 1931 में की थी। अब फूलों की घाटी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि इसको राष्ट्रीय उद्यान कब बनाया गया? फूलों की घाटी को राष्ट्रीय उद्यान, तो फूलों की घाटी को उन्नीस सौ बयासी में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों 14 जुलाई सन 2005 को, यह दोनों प्रश्न पूछे जा चुके हैं, 14 जुलाई 2005 को यूनेस्को द्वारा इसे विश्व विरासत सूची में शामिल कर दिया गया। तो फूलों की घाटी, चमोली स्थित फूलों की घाटी के बारे में आपको याद रखना है, 1931 में फ्रैंक एस स्माइथ ने इसकी खोज की थी। इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक थी वैली ऑफ फ्लावर्स। उन्नीस सौ बयासी में इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया और 14 जुलाई सन 2005 को यूनेस्को द्वारा इसे विश्व विरासत सूची में शामिल कर दिया गया।
इतनी चीज़ें आपको फूलों की घाटी के बारे में याद करनी है। साथ ही साथ एक और पॉइंट नोट कर सकते हैं आप कि नर एवं गंधमादन पर्वतों के मध्य यह स्थित है, नर और गंधमादन पर्वतों के मध्य में, ठीक है। और इसके कहीं उपनाम भी है जो कि मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ। अब थोड़ा सा बात करते हैं, यहाँ पर बात आई है कुंवारी की फूलों की घाटी। तो कुंवारी की फूलों की घाटी भी चमोली में है। इसके अलावा दोस्तों एक है भ्यूंडार की फूलों की घाटी, ठीक है, भ्यूंडार फूलों की घाटी, यह भी कहाँ स्थित है? चमोली में स्थित है। और इसी के साथ साथ है दोस्तों एक कल्पनाथ फूलों की घाटी, ठीक है, कल्पनाथ की फूलों की घाटी, यह भी चमोली में स्थित है। और एक और पॉइंट आप याद कर लीजिएगा कि औली गुरसो फूलों की घाटी, क्या? औली गुरसो फूलों की घाटी, यह भी चमोली में स्थित है। तो चमोली में काफ़ी फूलों की घाटियां स्थित हैं। एक तो है प्रसिद्ध फूलों की घाटी जिसके नाम से विश्व प्रसिद्ध है, और कुंवारी की फूलों की घाटी है, औली गुरसों की फूलों की घाटी है, भ्यूंडार की फूलों की घाटी है और कल्पनाथ की फूलों की घाटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवां कि राज्य में विसौद मेले का आयोजन किस जनपद में होता है? तो विसौद मेले की बात आई तो डायरेक्टली है उत्तर उत्तरकाशी। उत्तरकाशी में विसौद मेले का आयोजन होता है। उत्तरकाशी का प्राचीन नाम क्या था दोस्तों? बाड़ाहाट। और उत्तरकाशी को जनपद कब बनाया गया था? 24 फरवरी 1960 ईस्वी को। उत्तरकाशी में विसौद मेला तो लगता ही लगता है, इसके साथ साथ कौन से मेले लगते हैं जो कि फेमस है दोस्तों? प्रसिद्ध माघ मेला काफी बार पूछा गया है, यह भी उत्तरकाशी में लगता है। साथ ही साथ बिस्सू मेला, ठीक है, बिस्सू मेला भी उत्तरकाशी में लगता है। और कंडक मेला, यह भी उत्तरकाशी में लगता है। और खरसौली मेला, खरसौली मेला। तो उत्तरकाशी के बारे में आपको इतने मेले याद रखने हैं, विसौद मेला, माघ मेला, बिस्सू मेला, कंडक मेला और खरसौली मेला, सभी कहाँ लगते हैं? उत्तरकाशी में लगते हैं, ठीक है। और वारुणी पंचकोशी यात्रा या वारुणी पंचकोशी मेला भी कहाँ लगता है? उत्तरकाशी में ही लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिलालेखों में किसे परम ब्राह्मण भक्त कहा गया है? तो ऑप्शन देखिए, निम्बर, शिव भवानी, भूदेव या फिर अमोद्यभूति। दोस्तों भूदेव को शिलालेखों में क्या कहा गया? परम भक्त ब्राह्मण कहा गया है, ठीक है। भूदेव का शिलालेख मिला कहाँ से है? यह मिला दोस्तों बागेश्वर के बागनाथ मंदिर से, जिसमें भूदेव सहित अन्य आठ राजाओं का वर्णन है, ठीक है, जो कि कत्यूरी राजवंश के आठ राजा थे, भूदेव सहित आठ राजाओं का वर्णन है। भूदेव कौन थे दोस्तों? निम्बर वंश में ललित पुत्र, ललित पुत्र भूदेव के नाम से इनको जाना जाता है, ठीक है। ललित के पुत्र थे, कत्यूरी राजवंश से इनका संबंध था, जिसे जिन्हें कहा गया परम ब्राह्मण भक्त। अब भूदेव से रिलेटेड थोड़ा सा बात कर लेते हैं दोस्तों। जो बैजनाथ मंदिर है बागेश्वर में, बागेश्वर में बैजनाथ मंदिर जो कि गरुड़ से बैजनाथ घाटी में पड़ता है, इसका निर्माण किसने कराया था? भूदेव के द्वारा कराया गया था, ठीक है, भूदेव ने। और अगर पूछा जाए कि भूदेव का जो यह शिलालेख है मिला कहाँ से है, तो यह मिला है बागनाथ मंदिर से, ठीक है। कहाँ से? बागनाथ मंदिर, जो कि बागेश्वर में स्थित है। तो बागनाथ और बैजनाथ दोनों अलग अलग मंदिर हैं। बैजनाथ मंदिर की स्थापना किसने करी थी या निर्माण किसने कराया था? ललित पुत्र भूदेव ने, ठीक है। और इनका जो शिलालेख मिला है वर्तमान समय में तो ये नष्ट हो गया है, तो ये कहाँ से मिला है? बागनाथ मंदिर से, जो कि बागेश्वर में स्थित है, जिसकी स्थापना किसने करी थी? लक्ष्मीचंद जी के द्वारा करी गई थी, कब? सोलह सौ दो ईस्वी में, ठीक है। वैसे इन्होंने उसका पुनरुद्धार किया था, लेकिन आपको यहाँ पर डायरेक्टली याद करिएगा, एग्जाम में यह प्रश्न पूछा भी जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रहलाद नामक नाटक के लेखक कौन है? तो प्रहलाद नामक नाटक के लेखक है दोस्तों भवानी दत्त थपलियाल जी, तो डायरेक्टली याद कर लीजिएगा। और प्रहलाद के साथ साथ इनके एक या दो नाटक और कौन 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 से थे? एक था दोस्तों इनका जय विजय नाटक, और दूसरा था फौंदार की कछेड़ी नामक नाटक, फौंदार की की कछेड़ी। तो ये प्रसिद्ध नाटक थे इनके प्रहलाद, मतलब इनका ये जो प्रहलाद नाटक था इसका वैसे पूरा नाम था भक्त प्रहलाद, ठीक है। तो भक्त प्रहलाद नाटक इनका ही था, साथ ही साथ जय विजय नाटक और फौंदार की कचहरी नामक नाटक भी इनका ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी जल विद्युत परियोजना सुमेलित नहीं है? तो बर्नीगाड़ जल विद्युत परियोजना उत्तरकाशी में बिल्कुल सही है, मरतोली जल विद्युत परियोजना पिथौरागढ़ में बिल्कुल सही है और व्यासी जल विद्युत परियोजना देहरादून में बिल्कुल सही है। तो गलत कौन सा है इसमें? सुमेलित नहीं है पूछा गया है, तो सुमेलित नहीं है इसका मतलब इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। लस्तर जो जल विद्युत परियोजना है वह बागेश्वर में स्थित नहीं है। तो लस्तर जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है यह सवाल आता है, तो यह है रुद्रप्रयाग में। अभी दोस्तों 2018 के आसपास ऐसा माना जा रहा था कि इस जल विद्युत परियोजनाओं से 50 से 60 गाँव डूब रहे थे, तो उसके चक्कर में ये मामला हाईलाइटेड था, तो इसलिए यहाँ पर ये, ये जल विद्युत परियोजना वैसे भी स्टार्ट नहीं हुई है। इसका लस्तर सिंचाई परियोजना या सिंचाई के लिए नहरें बनाने का काम चल रहा था इसमें, तो काफ़ी विरोध भी हुआ था रुद्रप्रयाग जनपद में इसका, तो इस वजह से क्वेश्चन यहाँ पे लिया गया है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तराखंड में बीसवीं सदी तक किस स्थान को मूर्तिकला का केंद्र माना जाता था? ठीक है, तो बीसवीं सदी तक मूर्तिकला का केंद्र के रूप में क्या प्रसिद्ध था दोस्तों? श्रीनगर स्थित था। ठीक है, क्या प्रसिद्ध था? श्रीनगर। श्रीनगर को दोस्तों श्री क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, क्या? श्री क्षेत्र। और प्रेजेंट स्टार्टिंग में इसे बाजार नाम से भी जाना जाता था। क्या? बाजार। तो इतने पॉइंट आपको याद रखने हैं। श्रीनगर कौन से जनपद में स्थित है सबसे पहले? तो पौड़ी पौड़ी जनपद में स्थित है, ठीक है। और इसे श्री क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता था और बाजार नाम से भी जाना जाता था, और बीसवीं सदी तक मूर्तिकला के केंद्र के रूप में इसे जाना जाता था। अब एक प्रश्न यहाँ से श्रीनगर से और पूछा जाता है कि मौलाराम की चित्रशाला कहाँ स्थित थी? मौलाराम चित्रशाला, तो मौलाराम चित्रशाला भी कहाँ स्थित है? श्रीनगर में ही स्थित है, ठीक है। और पहले भी ऐसा माना जाता है मौलाराम काफ़ी प्रसिद्ध गढ़वाली शैली के या उत्तराखंड शैली के महान चित्रकार रहे हैं, और उनकी शैली होने के कारण भी यहाँ पर जो चित्रकला की दृष्टि से भी यह स्थान काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारा, और मूर्तिकला का केंद्र भी श्रीनगर को ही माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खसपर्जिया नामक बोली उत्तराखंड के किस जनपद में बोली जाती है? तो खसपर्जिया नामक बोली दोस्तों अल्मोड़ा में बोली जाती है, और जो ये खसपर्जिया बोली है यह कुमाऊनी बोली का ही एक प्रकार है, ठीक है, कुमाऊनी बोली का। अब थोड़ा सा कुमाऊनी के बारे में बात कर लेते हैं कि कुमाऊं का विकास किससे हुआ है? तो कुमाऊनी बोली का विकास जो है दोस्तों वो हुआ है शौरसेनी अपभ्रंश से। किससे? शौरसेनी अपभ्रंश से। जिस अपभ्रंश से हिंदी का विकास हुआ है उसी अपभ्रंश से हुआ है किसका विकास? कुमाऊनी भाषा का विकास भी हुआ है। और खसमर्जिया के साथ साथ ही दोस्तों एक है मजकुमरिया, ठीक है, मजकुमरिया बोली भी कुमाऊनी बोली का एक भाग है, साथ ही साथ गोरखाली बोली, यह दोनों कुमाऊनी बोली के एक दो भाग हैं, ठीक है। और दोस्तों एक हमारे प्रसिद्ध बोली मतलब व्यक्ति है कौन? वो वो है त्रिलोचन पांडे। इनके अनुसार कुमाऊनी को चार वर्गों और बारह भागों में विभाजित किया गया है, ठीक है। तो यह प्रश्न आप जरूर नोट कर लीजिएगा, चार वर्गों और बारह बोलियों में विभाजित किया किया है इन्होंने कुमाऊनी को। किसने? त्रिलोचन पांडे जी ने कुमाऊनी को चार वर्गों और बारह बोलियों में विभाजित किया है, ठीक है। तो खसमरिया बोली बोली जाती है अल्मोड़ा में, और मुझकुमरिया बोली भी अल्मोड़ा में बोली जाती है, गोरखाली बोली भी अल्मोड़ा में बोली जाती है, मतलब कुमाऊं क्षेत्र में, और ये कुमाऊनी का एक प्रकार है, ठीक है। और कुमाऊनी का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। त्रिलोचन पांडे के अनुसार कुमाऊनी को चार वर्गों और बारह बोलियों में विभाजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गिरी मेला किस जनपद में लगता है? तो गिरी गिरी मेला लगता है दोस्तों अल्मोड़ा में। तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी अल्मोड़ा। ठीक है, गिरी मेले के साथ साथ अल्मोड़ा में कौन कौन से मेले लगते हैं दोस्तों? अल्मोड़ा में लगने वाले अलग मेले हैं गणनाथ मेला जो कि ताकुला में लगता है, ठीक है। इसके साथ साथ ही नंदा देवी मेला, नंदा देवी मेला यह भी अल्मोड़ा का प्रसिद्ध है। वैसे नंदा देवी मेला और भी कई स्थानों पर लगता है लेकिन अल्मोड़ा में प्रसिद्ध है। इसी के साथ साथ अल्मोड़ा में है श्रावणी मेला लगता है जागेश्वर नामक स्थान पर, ठीक है। श्रावणी मेला पूछा गया है एग्जाम में। साथ ही साथ अल्मोड़ा के रानीखेत में लगता है सोमनाथ मेला, ठीक है, जिसे प्रसिद्ध पशुओं का मेला नाम से भी जाना जाता है। और एक एक मेला और प्रसिद्ध है श्यालदे बिखौती का मेला, यह भी अल्मोड़ा में ही लगता है। तो इतने मेले आप याद रखिएगा, गिरी मेला, गणनाथ मेला, नंदा देवी मेला, श्रावणी मेला, सोमनाथ मेला और श्यालदी बिखौती मेला। अब बात करते हैं कि अल्मोड़ा कौन से पर्वत पर स्थित है। तो अल्मोड़ा है दोस्तों कासाई पर्वत पर स्थित। कौन से? कासाई पर्वत पर स्थित माना जाता है अल्मोड़ा को। और कौन कौन सी नदियों के संगम पर स्थित है? कोसी तथा सुयाल नदियों के संगम पर स्थित है। अल्मोड़ा के उपनाम है बाल मिठाई का घर, खगमरा कोट, पटाल नगरी, ताम्र नगरी, ठीक है, यह है अल्मोड़ा के उपनाम। अल्मोड़ा क्या स्थापना का श्रेय किसे जाता है? तो भीष्मचंद ने अल्मोड़ा की स्थापना करी थी ऐसा माना जाता है। और अल्मोड़ा में चंद राजवंश की राजधानी किसने स्थानांतरित करी थी? तो कल्याण चंद ने करी थी, ठीक है। तो स्थापना का श्रेय किसे जाता है? भीष्मचंद को। और खगमरा कोट का किला, मल्ला महल का किला, लाल मंडी का किला, यह सभी कहाँ स्थित है? अल्मोड़ा में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फूलबाग नामक हवाई पट्टी किस जनपद में स्थित है? तो फूलबाग नामक हवाई पट्टी के बारे में आप लोगों ने सभी पढ़ा होगा दोस्तों। इसे पंतनगर हवाई पट्टी के नाम से भी जाना जाता है कभी कभी, ठीक है। तो फूलबाग नामक हवाई पट्टी कहाँ स्थित है? उधम सिंह नगर जनपद में स्थित है। कहाँ स्थित है? उधम सिंह नगर जनपद के पंतनगर में स्थित है फूलबाग नामक हवाई पट्टी। इसी के साथ साथ दोस्तों अब बात करते हैं पिथौरागढ़ में भी एक हवाई पट्टी स्थित है जिसका नाम क्या है? इसका नाम है नैनी सैनी हवाई अड्डा। नैनी सैनी हवाई अड्डा या फिर नैनी सैनी हवाई अड्डा। हवाई पट्टी कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ में। वहीं उत्तरकाशी में पूछा जाए तो उत्तर उत्तरकाशी में चिन्याली सौण हवाई पट्टी, चिन्याली सौण हवाई पट्टी, ठीक है। और वहीं चमोली में पूछी जाए तो चमोली में है गौचर हवाई पट्टी। क्या है? गौचर हवाई पट्टी। और सबसे व्यस्त या फिर सबसे प्रमुख जो हवाई पट्टी है उत्तराखंड की वो कौन सी है? जॉली ग्रांट हवाई पट्टी। जॉली ग्रांट हवाई पट्टी ये कहाँ स्थित है? देहरादून में। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है कि फूलबाग हवाई पट्टी कहाँ स्थित है? पंतनगर में। नैनी सैनी है पिथौरागढ़ में, जॉली ग्रांट है देहरादून में, और गौचर है चमोली में, और चिन्याली सौण कहाँ है? उत्तर काशी में। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है डायरेक्टली। नेक्स्ट है कि किस कमिश्नर के द्वारा हरिद्वार से केदारनाथ के लिए तीर्थ यात्रा पथ का निर्माण कराया गया था? तो दोस्तों कमिश्नर ट्रेल के द्वारा क्या किया गया था? हरिद्वार से लेकर केदारनाथ के लिए तीर्थ यात्रा पथ का निर्माण कराया गया था। तो इतना पॉइंट आपको याद रखना है। और ट्रेल के नाम से ही एक प्रसिद्ध दर्रा स्थित है दोस्तों, ट्रेल पास दर्रा। एग्जाम में पूछा गया है कि किस कमिश्नर के नाम से उत्तराखंड में एक दर्रा स्थित है, तो कमिश्नर ट्रेल के नाम से। कौन सा दर्रा? ट्रेल पास दर्रा। किस किस के मध्य है दोस्तों? यह है बागेश्वर और पिथौरागढ़ के मध्य में। तो इतनी चीजें आपको याद रखनी है। बाकी ट्रेल्स आपके बारे में आपको इतिहास में बताया जाएगा। और दोस्तों आप हमारा एक ऑनलाइन कोर्स चल रहा है उत्तराखंड ऑनलाइन कोर्स, जिसमें कि UK triple S C, U K P S C और यूबीटीआर द्वारा उत्तराखंड के जितने भी एग्जाम्स कराए जाते हैं, जिसमें कि फोर्टी प्लस मार्क्स की उत्तराखंड पूछी जाती है, उसके लिए हमारा ये पूरा एक कोर्स है। अगर आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप ये कोर्स ज्वाइन करते हैं तो इस कोर्स के बाद आपको उत्तराखंड की कोई भी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपको उत्तराखंड का एक कंप्लीट कोर्स इसमें कराया जाएगा, जो कि पाँच से छः महीने का होगा। और आपसे कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आप लीजिए। अगर आपको लग रहा है कि यार आपके पास में कोचिंग की अवेलेबिलिटी नहीं है या आपके पास बुक्स नहीं है, तो आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। और इसकी फ़ीस है जो कि है पच्चीस सौ रुपये, यानी कि पाँच सौ रुपये पर माह आपको टोटली एक ही सबमिशन में फ़ीस पे करनी पड़ेगी। अगर आप इच्छुक हैं कोर्स ज्वाइन करने के तो करिए, वरना कोई ज़रूरी नहीं है। हम जैसे आपको यूट्यूब पे वीडियो देते रहते हैं, इस प्रकार से मिलती रहेगी। वहाँ पर बस आपको डिटेल्स में सभी पॉइंट्स को एक्सप्लेन करते हुए बताया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा उन्नीसवां कि गढ़वाल कुमाऊं में लगानबंदी आंदोलन कब चला था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1930 में चला था गढ़वाल कुमाऊं में क्या लगानबंदी आंदोलन। इस आंदोलन के बारे में वैसे जानकारियाँ बहुत कम मिलती हैं, लेकिन एक बार न्यूज़पेपर में यह क्वेश्चन पूछा गया था तो इसलिए यहाँ पर इसे पुटअप कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है कि राज्य में सहकारी सहभागिता योजना कब शुरू की गई थी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है एग्जाम में। तो राज्य में सहकारी सहभागिता योजना स्टार्ट की गई दोस्तों एक मई 2005 से। एक मई 2005 से राज्य में सहकारी सहभागिता योजना स्टार्ट कर दी गई थी। और अगर पूछा जाए कि सहकारी समिति, सहकारी समिति कब बनाई गई थी राज्य में, सहकारी समिति अधिनियम कब बनाया गया था, तो बनाया गया था 2003 में। तो कंफ्यूज मत होइएगा, सहकारी समिति अधिनियम बनाया गया था 2003 में और सहकारी सहकारी सहभागिता योजना कब स्टार्ट की गई थी, एक मई 2005 को। ये तो होगी सहकारी सहभागिता योजना। एक क्वेश्चन यहीं से आता है दोस्तों, वैट, वैल्यू एडेड टैक्स यानी कि मूल्य संवर्धित कर, यह कब से लागू किया गया था उत्तराखंड में? तो ये किया गया था एक अप्रैल 2005 से। सीजपाल के एग्जाम में यह प्रश्न भी पूछा जा चुका है, ठीक है। तो वैट कब से लागू किया गया था उत्तराखंड में, वैल्यू एडेड टैक्स, तो एक अप्रैल 2005 से। और एक मई 2005 से क्या लागू किया गया था, सहकारिता सहभागिता योजना। तो इस प्रकार से अगर आप रिलेट करते हुए पढ़ेंगे कि यार सहकारिता सहभागिता योजना एक मई और वैल्यू एडेड टैक्स वैट एक अप्रैल, ठीक है, इस टाइम से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रसमाण उत्सव मनाया जाता है, तो रसमाण उत्सव कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष, प्रत्येक छह वर्ष में, प्रत्येक बारह वर्ष में, प्रत्येक तीन वर्ष में। देखिए रसमाण उत्सव मनाया जाता है प्रतिवर्ष, यानी कि प्रत्येक वर्ष रसमाण उत्सव मनाया जाता है। कहाँ दोस्तों? चमोली जनपद के, चमोली जनपद का वैसे प्रसिद्ध उत्सव है। चमोली जनपद के जोशीमठ ब्लॉक के अंतर्गत मेनली रसमाण उत्सव मनाया जाता है। और दोस्तों इसे मुखौटा उत्सव के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। रसमाण या रम्माण मुखौटा उत्सव, रम्माण मुखौटा उत्सव के नाम से या मुखौड़ा नृत्य के नाम से भी इस उत्सव को जाना जाता है। इसमें मुखौटा नृत्य काफी प्रसिद्ध है रम्माण उत्सव का, जो कि प्रतिवर्ष चमोली की जोशीमठ में मनाया जाता है, ठीक है। और दोस्तों इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है, प्रश्न इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 2 अक्टूबर सन 2009 को यूनेस्को द्वारा इसे विश्व की सांस्कृतिक धरोहर घोषित कर दिया गया था। कौन से उसको उत्सव को? रम्माण उत्सव को चमोली जनपद के जोशीमठ ब्लॉक में लगता है। यूनेस्को द्वारा 2 अक्टूबर सन 2009 को, ये डेट आप याद कर लीजिएगा, जरूर आएगा एग्जाम में क्वेश्चन। तो 2 अक्टूबर 2009 को विश्व का अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर इसे घोषित कर दिया गया था, ठीक है।
और इसी के साथ साथ दोस्तों इसमें कई नाटकों का भी रूपांतरण किया जाता है, जैसे मोर मोड़ियान, मोर मोड़ियान और बन्या बनियान के माध्यम से इसमें गाथाओं का नाट्य रूपांतरण किया जाता है। तो हो सकता है पूछा जाए ये क्वेश्चन भी कि मोर मोड़ियान और बनिया बनियान के माध्यम से गाथाओं का नाट्य रूपांतरण किस उत्सव में किया जाता है? तो क्या जाता है रसमाण या फिर रम्माण उत्सव में, जो कि एक मुखौड़ा उत्सव के नाम से भी जाना जाता है और ये प्रतिवर्ष चमोली में लगता है, ठीक है। अब देखिए बारह वर्षों में आयोजित क्या होता है, बारह वर्षों में आयोजित होने वाले मेले कौन कौन से हैं? एक तो है दोस्तों हमारा कुंभ मेला, ठीक है, कुंभ मेला बारह वर्षों में आयोजित होता है, ठीक है। और दूसरा है हमारा कंडाली या फिर किरजी महोत्सव, जो कि पिथौरागढ़ का है, यह भी बारह वर्षों में आयोजित होता है। प्रत्येक छह वर्ष में अर्धकुंभ मेला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कि high altitude plant physiology centre, यह तो श्रीनगर में स्थित है, ये तो बिल्कुल सही है, ये तो गलत होगा नहीं। नेक्स्ट है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ये भी श्रीनगर में स्थित है, ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा ऑप्शन है आपका राष्ट्रीय पादप एवं जैविकी अनुसंधान ब्यूरो, इसका आंसर रामनगर दिया गया दोस्तों, ये आपका सही होगा, यानी कि यह सुमेलित नहीं है, क्योंकि राष्ट्रीय पादप एवं जैविकी अनुसंधान ब्यूरो या फिर अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? है तो नैनीताल जनपद में ही स्थित है, लेकिन नैनीताल के कुछ नैनी ठाट नाम का एक स्थान है, रामनगर में स्थित ना होकर एक नैनी ठाट नाम का स्थान है, या फिर शायद नकठाट, ठीक है, नकठाट है या नैनी ठाट है, इसी टाइप का कोई नाम है, वहाँ पर स्थित है क्या? राष्ट्रीय पादप एवं जैविकी अनुसंधान संस्थान। तो आपको यह डायरेक्टली याद रखना है, कौन सा सुमेलित नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बाकी सब सुमेलित है। High altitude plant physiology centre Srinagar, national institute of technology centre Srinagar और सेंट्रल हिमालय एनवायरनमेंट एसोसिएशन का मुख्यालय यह भी नैनीताल में ही स्थित है। तो इतने आपको पॉइंट याद रखने हैं। राष्ट्रीय पादप एवं जैविकी अनुसंधान ब्यूरो कहाँ स्थित है? वो है नागठाट या फिर नागलाट नैनीताल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस महिला द्वारा हस्तलिखित सचित्र एक त्रैमासिक पत्रिका निकाली गई थी जिसका नाम था महिला जागृति। तो महिला जागृति पत्रिका किसने निकाली थी दोस्तों? तो तुलसी रावत ने निकाली थी, ठीक है। तुलसी रावत जी ने, इसका ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा कि तुलसी रावत जी के द्वारा त्रैमासिक महिला जागृति पत्रिका निकाली गई थी। और ब्रिटिश सरकार ने इन्हें जिंदा या मुर्दा पकड़ने का ऑर्डर भी दिया था। अगर आपने पढ़ा होगा, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे ये, काफ़ी प्रसिद्ध। आप इनके बारे में पढ़ेंगे जब आप ब्रिटिश आंदोलन पढ़ेंगे उत्तराखंड का। तुलसी रावत, ब्रिटिश सरकार ने घोषणा कर दी थी कि तुलसी रावत को जिंदा या मुर्दा पकड़ने की, इतना खतरनाक प्रभाव था इनका, ठीक है। तो डायरेक्टली याद कर लीजिएगा, इन्होंने हस्तलिखित त्रैमासिक पत्रिका निकाली थी जिसका नाम था महिला जागृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंडी मार्ग किन दो स्थानों को जोड़ता है? तो कंडी मार्ग दोस्तों, कंडी मार्ग काफ़ी फेमस रहा है, बार बार अखबारों के माध्यम से इसके बारे में पता चलता है कि कंडी मार्ग, अगर यह मार्ग ओपन हो जाएगा तो ऐसा माना जाता है कि गढ़वाल और कुमाऊं के मध्य लगभग लगभग छः घंटे की दूरी कम हो जाएगी, ठीक है। और बिना उत्तर प्रदेश में प्रवेश किए बिना ही आप गढ़वाल और कुमाऊं में प्रवेश कर सकते हैं डायरेक्टली। और कौन से किन दो स्थानों को जोड़ता है मेनली ये? तो रामनगर और कोटद्वार को जोड़ता है। और कंडी मार्ग कहाँ से होकर गुजरता है दोस्तों? कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरता है। इसी कारण यह जो मार्ग है कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से गुजरने के कारण इसे बंद कर दिया गया था, बीच में इसे बंद कर दिया गया था, लेकिन वर्तमान में इसे ओपन करने की बात की जा रही है। लेकिन जो हमारे प्रकृति प्रेमी है या फिर साइंटिस्ट हैं उनके द्वारा कहा जा रहा है कि इस मार्ग को मत ओपन करिए, क्योंकि इस स्थान में जंगली प्राणी या फिर जंगली जो जीव जंतु हैं उनके जान को खतरा हो सकता है, ठीक है। तो इतना आपको याद रखना है, कंडी मार्ग किन स्थान को जोड़ता है? रामनगर और कोटद्वार। इस मार्ग का निर्माण सर्वप्रथम अंग्रेजों के द्वारा किया गया था, ठीक ठीक है। और कौन से पार्क से होकर गुजरता है यह क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान या फिर कार्बेट राष्ट्रीय पार्क से होकर गुजरता है, ठीक है। और कार्बेट राष्ट्रीय मार्ग, और इसी रोड को दोस्तों एक कंडी मार्ग को माउंटेन रोड भी कहा जाता है, हाँ, माउंटेन रोड। तो माउंटेन रोड भी कंडी मार्ग का ही दूसरा नाम है, तो आप यह भी नोट कर सकते हैं, अंग्रेजों के द्वारा इसे बनाया गया था सर्वप्रथम। और कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान के बारे में मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि अल्मोड़ा सॉरी नैनीताल और पौड़ी गढ़वाल में इसका विस्तार है। उन्नीस सौ छत्तीस में स्थापना की गई थी हैली नेशनल पार्क से, उसके बाद रामगंगा नेशनल पार्क इसका नाम हुआ, उसके बाद जाके कार्बेट, जिम कार्बेट के नाम से इनका नाम हो गया कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो इतना पॉइंट आप याद कर सकते हैं, राज्य का सबसे पहला कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान यही था और बाघ संरक्षित क्षेत्र इसे घोषित किया गया था। तो इतनी चीज़ें आप याद कर सकते हैं, प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ, आप सभी नोट करते हुए जरूर चलें। अगला क्वेश्चन है पच्चीसवां कि इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। राज्य अभिलेखागार देहरादून में स्थित है, ये तो बिल्कुल सुमेलित है। नेक्स्ट है लोक कला संस्थान, तो लोक कला संस्थान अल्मोड़ा में स्थित है, यह भी बिल्कुल सही है। रंगमंडल, रंगमंडल दोस्तों देहरादून और अल्मोड़ा दोनों जगह स्थित है, यह भी सुमेलित है। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर डी सुमेलित नहीं है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। संस्कृत साहित्य एवं कला परिषद नैनीताल में दिया गया, यह नैनीताल में ना होकर कहाँ स्थित है, यह प्रश्न बनता है, तो यह है देहरादून में। तो संस्कृत साहित्य एवं कला परिषद कहाँ स्थित है? देहरादून में। और वहीं अगर पूछा जाए कि संस्कृत अकादमी कहाँ स्थित है, संस्कृत अकादमी, तो संस्कृत अकादमी स्थित है देहरादून में। तो आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, संस्कृत साहित्य एवं कला परिषद है देहरादून में, और अगर संस्कृत अकादमी पूछा जाएगा तो यह है हरिद्वार में, ठीक है। इसी के साथ साथ रंगमंडल कहाँ है? देहरादून और अल्मोड़ा। राज्य अभिलेखागार है देहरादून में, लोक कला संस्थान है अल्मोड़ा में, और संस्कृत साहित्य एवं कला परिषद है देहरादून में। संस्कृत अकादमी है कहाँ? हरिद्वार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीतावनी किस नदी के किनारे स्थित है? तो सीतावनी दोस्तों दाबका नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो 26 का आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अब सीतावनी नामक स्थान है कहाँ? तो यह नैनीताल जनपद में स्थित है। मैंने जब आपको नैनीताल जनपद पढ़ाया था तो सीतावनी के बारे में बताया था कि नैनीताल जनपद में सीतावनी स्थित है और सीतावनी में ही स्थित क्या है? सीता सरोवर। क्या स्थित है दोस्तों? सीता सरोवर। तो यह प्रश्न भी आप डायरेक्टली याद कर लीजिएगा कि सीता सरोवर कहाँ स्थित है? यह सीतावनी सीता सरोवर, ठीक है, सीतावनी नैनीताल में स्थित है। और इसका ये सी, सीता सरोवर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था, यह भी मैंने आपको बताया था दोस्तों, कुमाऊं मंडल विकास निगम के द्वारा। कुमाऊं मंडल विकास निगम ने सीता सरोवर का निर्माण कराया था। और कुमाऊं मंडल विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? इकतीस मार्च सन उन्नीस सौ छिहत्तर को। तो ये पॉइंट आप डायरेक्टली याद कर लीजिएगा कि सीतावनी किस नदी के किनारे है? दाबका नदी के किनारे। कहाँ स्थित है? नैनीताल जनपद में। सीता सरोवर कहाँ स्थित है? नैनीताल जनपद में, सीतावनी के पास में। और सीता सरोवर का निर्माण किसने कराया था? कुमाऊं मंडल विकास निगम ने। और सीता सरोवर का जो ध्यान व्यान देने की व्यवस्था है वह भी कुमाऊं मंडल विकास निगम के द्वारा ही की जाती है। और इसकी स्थापना हुई थी इकतीस मार्च को, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भेड़ बकरियों को पालने वाले के नाम से कौन सा मेला मनाया जाता है? तो किस मेले को भेड़ बकरियों को पालने वालों के नाम से मनाया जाता है? तो यह है दोस्तों नुड़ाई मेला। नुड़ाई मेले को भेड़ बकरियों के पालने वाले मेले के नाम से मनाया जाता है। अब ये मेला लगता क्या है? तो दोस्तों जौनसार बाबर क्षेत्र में लगता है, ठीक है। नुड़ाई मेला एग्जाम में पूछा जा चुका है ये प्रश्न, कहाँ लगता है? जौनसार बाबर क्षेत्र में लगता है, यानी कि मेनली देहरादून के चकराता के आसपास के इलाकों में, ठीक है। देहरादून के चकराता के आसपास के इलाकों में यह मेला लगता है। और कौन से माह में लगता है? तो लगता है श्रावण माह में। श्रावण माह में यह मेला लगता है। और इसी मेले में दोस्तों भगवान को गुड़ चढ़ाने की भी एक प्रथा है, ठीक है। और काफ़ी सारी प्रथाएं हैं इसमें वैसे तो अलग अलग, तो आपको डायरेक्टली याद रखना है कि नुड़ाई मेला कहाँ लगता है? यह लगता है जौनसार बाबर क्षेत्र में देहरादून में, ठीक है। और चकराता के आसपास लगता है, श्रावण माह में लगता है और भेड़ बकरियों को पालने वाले मेले के नाम से मनाया जाने वाला उत्सव है। ऐसा माना जाता है दोस्तों जब जौनसार बाबर क्षेत्र के लोग भेड़ बकरियों को चराने के लिए अलग अलग स्थानों पर जाते हैं तो उसके पश्चात जब वहाँ से लौट के आते हैं तो उस खुशी में यह मेला लगाया जाता है। कहाँ? नुड़ाई मेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम प्रतिशत में अनुसूचित जनजाति की संख्या किस जनपद में है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम प्रतिशत में अनुसूचित जनजाति की संख्या है दोस्तों टिहरी में, ठीक है। कहाँ स्थित है? टिहरी में। और अगर सबसे अधिक पूछा जाए तो सबसे अधिक कहाँ स्थित है? उधम सिंह नगर में। तो आपको इसका इतना याद रखना है दोस्तों कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम अनुसूचित जनजाति कहाँ स्थित है, कहाँ मतलब कौन से जनपद में रहती है सबसे कम अनुसूचित जनजाति, तो वह है टिहरी में। और सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति कहाँ स्थित है? तो उधम सिंह नगर में। इतने आपको याद रखना है। अब पूछा जाए कि सबसे कम अनुसूचित जाति कौन से जनपद में निवास करती है, तो वह है चंपावत। और सबसे अधिक अनुसूचित जाति कौन से जनपद में निवास करती है, तो वह है हरिद्वार। तो आपको चार पॉइंट याद रखने हैं कि उत्तराखंड में सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? टिहरी। सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? उधम सिंह नगर। सबसे अधिक अनुसूचित जाति वाला जिला कौन सा है? हरिद्वार। और सबसे कम अनुसूचित जन अनुसूचित जाति वाला जनपद है हमारा चंपावत। इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। यहाँ पर जो प्रश्न है हमारा कि सबसे कम प्रतिशत में अनुसूचित जनजाति की संख्या किस जनपद पे है, तो वह है टिहरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें से कौन सा सम्मिलित नहीं है, ठीक है। नई औद्योगिक नीति 2003 में निकाली गई थी, बिल्कुल सही है। नई कृषि नीति 2011 में आई थी, बिल्कुल सही है। खनन नीति 2002, तो दोस्तों ये इसका सुमेलित नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो खनन नीति कब जारी की गई थी? तो 2001 में। इसे आप डायरेक्टली नोट कर लीजिएगा। और पर्यटन नीति भी 2001 में ही निकाली गई थी। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको चार ऑप्शन से आपके चार चार क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं। नई औद्योगिक नीति 2003 में, नई कृषि नीति 2011 में, खनन नीति 2001 हो जाएगा, पर्यटन नीति 2001 हो जाएगा। और नई खनन नीति कब निकाली गई थी? तो 2015 में निकाली गई थी नई खनन नीति, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बेट नेशनल पार्क पर राष्ट्रीय डाक टिकट कब जारी किया गया था? तो कार्बेट राष्ट्रीय पार्क पर डाक टिकट जारी किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है। कब? उन्नीस सौ छियासी में पौड़ी और नैनीताल में स्थित रामगंगा नदी के किनारे। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान के बारे में पार्ट टू में मैंने काफ़ी डिटेल्स में आप लोगों को बताया है। तो कार्बेट राष्ट्रीय पार्क पर डाक टिकट कब जारी हुआ था? उन्नीस सौ छियासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि योगेश्वर किस स्थान का प्राचीन नाम है? दोस्तों योगेश्वर क्या है? जागेश्वर का प्राचीन नाम है, जो कि जाड़गंगा नदी के किनारे स्थित है। प्रसिद्ध श्रावणी मेला यहाँ पर लगता है, अल्मोड़ा जनपद में पड़ता है। और जागेश्वर के बारे में मैंने आपको अल्मोड़ा जनपद में काफ़ी डिटेल्स में भी बता दिया। तो योगेश्वर किस स्थान का प्राचीन नाम है? तो जागेश्वर का, ठीक है।
और जागेश्वर में ही वर्तमान में 124 छोटे बड़े मंदिरों का समूह स्थित है, ठीक है। और उत्तराखंड का पांचवा धाम नाम से भी जागेश्वर को जाना जाता है और जो कि जाड़गंगा नदी के किनारे स्थित है, एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, ठीक है, अल्मोड़ा जनपद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुमाऊं में नरसिंहबाड़ी, पांडेखोला आदि बगीचों के निर्माणकर्ता के रूप में किस चंद शासक को जाना जाता है? तो कुमाऊं में नरसिंहबाड़ी, पांडेखोला और बगीचों के निर्माण के रूप में जाना जाता है दोस्तों लक्ष्मी चंद को, ठीक है। लक्ष्मी चंद को मेनली बाग बनाने के लिए, बावड़ियाँ बनाने के लिए या फिर मंदिर बनाने के लिए काफ़ी प्रसिद्ध माना जाता है, ठीक है। इसी कारण इसका राइट आंसर है कि नरसिंहबाड़ी, पांडे खोला आदि बगीचों का निर्माण, कई बागों का निर्माण किया, बावड़ियों का निर्माण किया और मंदिरों का निर्माण किसने किया? लक्ष्मी चंद ने, जो कि किसके पुत्र थे? रुद्रचंद के। शायद ये चंद्र राजवंश के पैंतालीसवें या छियालीसवें राजा थे, अभी मैं इतना कंफर्म नहीं हूँ, पैंतालीसवें या छियालीसवें में से एक थे, ठीक है। और लक्ष्मी चंद ने ही बनाया था दोस्तों बागेश्वर का बागनाथ मंदिर, बागनाथ मंदिर, बागेश्वर के बागनाथ मंदिर का निर्माण या फिर जीर्णोद्धार किसने कराया था? लक्ष्मीचंद ने। कब? सोलह सौ दो ईस्वी में। यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। और लक्ष्मीचंद को ही जाना जाता है दोस्तों लखुली बिराली उपनाम से। कौन से नाम से? लखुली बिराली। तो लखुली बिराली नाम से इतिहास में किसे जाना जाता है, यह प्रश्न पूछा जाता है। तो लखुली बिराली के नाम से लक्ष्मीचंद को जाना जाता है और ऐसा माना जाता है इनके बाईस पुत्र थे। कितने? बाईस पुत्र। और बावड़ियों, बागों के निर्माण के कारण काफ़ी प्रसिद्ध थे। और दोस्तों खतड़ुआ त्यौहार के बारे में जो ऐतिहासिक कथा है उसके बारे में आपने सुना होगा कि लगातार सात बार गढ़वाल पर आक्रमण कर हारने के पश्चात जब आठवीं बार लक्ष्मीचंद ने गढ़वाल पर आक्रमण किया तो गढ़वाल को लूटने में वो सफल रहा, जिसके चक्कर में गढ़वाल से लौटते टाइम उसने क्या किया, मुछाले उछाले लेके आए वो लोग, तो इस चक्कर में खतड़वा उत्सव मनाया जाता है। ये कि एक प्रथा है, लेकिन खतड़वा जो त्यौहार है उसे गाय त्यौहार या फिर पशुओं का त्यौहार नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बाजार के नाम से कौन सा नगर जाना जाता है, तो यह प्रश्न आपको उत्तर इसका खुद बताना है। और अगला क्वेश्चन है कि गढ़ कुमाऊं क्षेत्र का अंतिम शासक किसे माना जाता है, तो इसका आंसर भी आपको खुद ही बताना है। ये दोनों क्वेश्चन में आपको एक क्वेश्चन तो इसका आंसर मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ और इसका क्वेश्चन मैं आपको आज की वीडियो में ही बता चुका हूँ ऊपर, ठीक है। तो आपको इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं कि गढ़वाल कुमाऊं क्षेत्र का अंतिम शासक किसे माना जाता है, ललित शाह, महेंद्र चंद, सुदर्शन शाह या फिर प्रद्युम्न शाह को, ठीक है। चलो इसका आंसर मैं बता ही देता हूँ कि प्रद्युम्न शाह को गढ़ कुमाऊं क्षेत्र का अंतिम शासक माना जाता है। किसे? प्रद्युम्न शाह को। क्योंकि दोस्तों गढ़वाल राजवंश में वैसे तो महेंद्र चंद चंद्र राजवंश का अंतिम शासक था, लेकिन प्रद्युम्न शाह ने वहां भी शासन किया था और प्रद्युम्न शाह ने 1804 में खुड़बुड़ा के युद्ध में इसकी मृत्यु हो गई थी। उसके बाद क्या हुआ, परमार राजवंश का तो हो गया था अंत, क्योंकि 1815 से क्या हुई थी, टिहरी रियासत स्टार्ट हो गई थी। तो हम टिहरी रियासत को अंतिम राजा के रूप में काउंट नहीं करते हैं, इसलिए यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा प्रद्युम्न शाह की गढ़ कुमाऊं क्षेत्र के अंतिम शासक के रूप में किसे जाना जाता है, प्रद्युम्न शाह को जाना जाता है। या फिर परमार राजवंश का अंतिम शासक कौन था, तो प्रद्युम्न शाह था, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है प्रद्युम्न शाह के बारे में भी। खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था अठारह सौ चार में, ठीक है। कुमाऊं और गढ़वाल दोनों जगह शासन करने वाला एकमात्र राजा था हमारा प्रद्युम्न शाह। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है जिसने अपना राज सिंहासन रियासन भेज दिया था। तो आप प्रद्युम्न शाह के बारे में ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं तो इतिहास वाली वीडियोज़ में देख सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, thanks for watching video. अगर आप हमारे कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो निम्न दिए गए संपर्क कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।